अच्छे और मज़ेदार न्यूज हिंदी में देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में रहे बेल आइकॉन को दबा दीजिए मौत शे पहले हर कोई मरने शे डरता है मरने शे बचने के लिए हर शक्स अपने स्तर पर हर संभ़ प्रयास करता है सोचो अगर कोई आकर आप शे इमोशनल आवाज में पूचे कि क्या आप मरने के लिए तयार है या आप किस तरीके शे मरना पसंद करोंगे उसके हाथ में एक ट्रे है जिसमें बहुत सी दवाएं रखी है बहीं पास में बैठा एक रिष्टेदार रो रहा है इसके बाद आगे मौत देने की प्रॉसेस शुरू की जाती है इसके बाद तो अच्छे अच्छे की हालत पतली हो सकती है अरे भाई आपको घबराने की जरूरत नहीं है यह सब एक वर्चुल रियालिटी फिल्म का हिस्सा है इस फिल्म के जरिये यह सब कुछ महसूस करवाने की कोशिश की जाएगी जो अपनी मर्जीशे जान देने वालों को महसूस होती है स्विचलेंड में डिगनिटास क्लिनिक दुनिया में अकेला ऐसा क्लिनिक है जिसका कॉंसेप्ट डरावना है यहां अपनी जान देने वालों की मदद की जाती है इस क्लिनिक की शुरुआत 1998 में हुई थी और अब तक सैकडों लोग यहां अपनी जान दे चुके है लंदन के बेस्ट राइटर और डाइरेक्टर अवरिल फरनेस ने जब इस क्लिनिक में जान देने वालों का वीडियो देखा तो उनके दिमाग में एक विचार आया अवरिल ने यह सोचा कि यह अनुभव बाकी लोगों को भी देना चाहिए इसके लिए अवरिल ने वर्चुवल रियालिटी फिल्म बनाई इस फिल्म को देखने के लिए हैडसेट पहनना होता है और हैडसेट पहनने के बाद व्यक्ति को ऐसा लगता है कि वह स्विचलेंड के डैथ क्लिनिक में है जहां वह महिला आकर मरने की इच्छा के बारे में पूछती है व्यक्ति को यह सब रियल अनुभव की तरह लगता है कमरे में कोई भी डरावनी चीज नहीं होती है बस मौट चैसी शांती होती है जो आपको बुरी तरह डरा सकती है इस फिल्म के जरिये जो कुछ भी तक तयार नहीं है कि इस फिल्म को पब्लिक के लिए जारी करें या नहीं इस फिल्म में वर्चुल रियलीटी को दिखाने के लिए साइंटिस्ट ने भी काम किया है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और कमेंट में अपने सुझाव दीजिए औ और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद